हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का Saptahik Rashifal. ये 18 Apr से लेकर 24 Apr तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और अगर आप personal tarot astro session book कराना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि देखिए नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए, लेकिन व्हाट्सएप पे आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। और मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएंगी, इस वीडियो के एंड में भी मिल जाएंगी। इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का Saptahik Rashifal.
तो चलिए Sagittarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं five of wands and material harvest. तो देखिए मटेरियल हार्वेस्ट का कार्ड बहुत ही क्लियरली मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड गेन, फ़ायदा होने की बात करता है, या फिर पीछे कोई गेन फ़ायदा हुआ उसी से ही रिलेटेड एक हैप्पीनेस, एक जॉय महसूस करने की बात करता है, उन्हीं को ही इंजॉय भी करने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रहा है। लेकिन देखिए साथ ही साथ फाइव ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि minor issues, minor problems, minor you know conflicts भी हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो ये माइनर कॉन्फ्लिक्ट्स सबके लिए डिफर कर सकती हैं। कुछ लोगों के लिए एक्सटर्नल हो सकती हैं, सर्कमस्टांसेस, सिचुएशन की वजह से हो सकता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जो भी लोग आपके लिए काम करते हैं, आपके साथ काम करते हैं, उनके साथ आपके व्यूज़ नहीं मैच कर रहे, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा है, या फिर उन्हीं की वजह से कुछ इश्यूज़, कुछ मसले हो रहे हैं। तो देखिए फिर से मैं कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र कर सकता है, लेकिन इतना मैं आपको कह सकती हूँ कि बहुत ही छोटे-मोटे इश्यूज़ रहेंगे, क्योंकि ये वीकली रीडिंग है, ये कार्ड भी माइनर आर्काना है और ये कार्ड भी माइनर कॉन्फ्लिक्ट्स की ही बात करता है। तो फिर से देखिए बहुत ही छोटे-मोटे इश्यूज़ हैं और थोड़ा सा भी आप स्मार्टली इनको डील करेंगे तो आप you know इनको अपने ऊपर हावी नहीं होने दे पाएंगे और कहीं आप जो भी आपको मटेरियलिस्टिक चीज़ों से रिलेटेड कंफर्ट मिल रहा है, एक फ़ायदा हो रहा है, उसको भी पूरी तरीके से इंजॉय कर पाएंगे।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं द वर्ल्ड एंड अवेयरनेस. और ये कार्ड्स कहते हैं कि ओवरऑल ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में एक हैप्पीनेस, एक जॉय रहती हुई दिख रही है। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी, तो उसी से ही रिलेटेड एक सक्सेस रहता हुआ दिख रहा है। जो भी लोग आपके आसपास हैं उनकी तरफ से भी एक एप्रिसिएशन, एक जॉय रह रहा है, क्योंकि वर्ल्ड देखिए एक साइकिल को भी रिप्रेजेंट करता है। तो कोई फेज़ या फिर कोई चीज़ या तो इस वीक एंड हो रही है या फिर आप एंड करना चाह रहे हैं और एक नई बिगनिंग भी साथ ही साथ होती हुई दिख रही है। क्योंकि ये वर्ल्ड का कार्ड है तो फॉरेन कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी भी कुछ लोगों के लिए रह सकती है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो ये एक्टिविटी सबके लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए हो सकता है कि आप out of the country travel करना चाह रहे हैं या फिर ट्रैवल कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई you know foreign connection आपका बन रहा है या फिर आप बनाना चाह रहे हैं। और देखिए जो दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा ओवरऑल ही वर्ल्ड का कार्ड कहीं फॉरेन कंट्री से रिलेटेड किसी एक्टिविटी, किसी प्लानिंग के होने की बात करता है। तो नटशेल में ये भी काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। अगेन एक जॉय, हैप्पीनेस, सक्सेस भी इस वीक स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में रह रही है। लेकिन देखिए जो भी सरफेस लेवल के लिए हो रहा है, डीपर लेवल के लिए अवेयरनेस का कार्ड कहता है कि आप बहुत ही चौकन्ने होके, अलर्ट होके हर चीज़ को डील कर रहे हैं। आप कंप्लीट ट्रस्ट किसी पे भी नहीं कर रहे हैं। और कहीं देखिए थोड़ी सी मैनिपुलेटिव एनर्जीज भी आपकी रह सकती हैं। थोड़ा सा आप डिप्लोमेटिकली भी चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है वेल डिजर्व्ड रिवॉर्ड। तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए हमने देखा कि अच्छी अच्छी चीज़ें आपकी लाइफ में हो रही हैं और ये कार्ड कहता है कि इन्हीं चीज़ों को आप फुल्ली इंजॉय करें, क्योंकि कितनी बार ये होता है जब पॉजिटिव आउटकम हमें मिलता है, पॉजिटिव रिजल्ट्स हमें मिलते हैं, तो भी you know उतनी खुशी हम नहीं महसूस करते हैं। हम फिर भी अपनी कैपेबिलिटीज़ पे डाउट करते हैं और पूरी तरीके से उनको नहीं इंजॉय कर पाते हैं। तो बहुत ही क्लियरली ये कार्ड आपको मैसेज देता है कि जो भी आपको मिला है आप ट्रूली उसको डिज़र्व करते हैं, आपने बहुत एफर्ट किया है और अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखें और इन्हीं चीज़ों को फुल्ली आप इंजॉय करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए लिब्रा साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से वाइट एंड टर्कोइज कलर्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।